Hello everyone, welcome to Vats Education. हमने अपने लास्ट वाले लेक्चर में equipotential surfaces and their properties के बारे में डिस्कस किया था। Today we will start electric potential energy. Electric potential energy क्या होती है? जब हम किसी चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आते हैं किसी पॉइंट तक, तो उसको लेके आने में कितना वर्क डन हमें करना पड़ रहा है, उसे हम कहते हैं electric potential energy. The electric potential energy of a system of point charges may be defined as the amount of work done in assembling the charges at their location by bringing them in from infinity. ठीक है, जब हम इसकी डेरिवेशन करेंगे तो हमें ज़्यादा क्लियर होगा। ओके, हम फर्स्ट केस ले रहे हैं potential energy of a system of two point charges. हमें पोटेंशियल एनर्जी फाइंड आउट करनी है अगर आपके पास टू point charges हैं। इससे पहले अगर हम बात करें, एक ही आपके पास चार्ज है, मतलब फर्स्ट चार्ज है आपके पास, वो P1 पॉइंट पे आप लेके आ रहे हो उसको, वो चार्ज है Q1। Q1 को आप इन्फिनिटी से लेके आए P1 पॉइंट तक, तो आपको कितना वर्क डन करना पड़ेगा? देखो, जब हम फर्स्ट चार्ज को लेके आएँगे इन्फिनिटी से लेके किसी पर्टिकुलर पॉइंट तक, तो हमें वर्क डन करना पड़ेगा zero, means W1 equal to zero. क्यों W1 जीरो आया? बिकॉज हमारे पास, हम जब इस चार्ज को यहाँ लेके आए P1 पॉइंट तक, तो यहाँ कोई और चार्ज था ही नहीं। अगर कोई और चार्ज नहीं था उस एरिया में, तो वहां पे फील्ड भी कोई नहीं होगी जिसके अगेंस्ट हमें वर्क करना पड़ेगा। ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है कि हम किसी चार्ज को लेके आ रहे हैं और वहां ऑलरेडी कोई चार्ज है, ठीक है, तो उसके अगेंस्ट हम, हमें जो वर्क डन करना पड़ रहा है उस चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आने में उस पॉइंट तक, उसे हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। तो जब हम फर्स्ट वाले चार्ज को लेके आएंगे तो वहां पर तो ऑलरेडी उस वाले एरिया में कोई चार्ज है ही नहीं, मींस वर्क डन क्या होगा उसका, जीरो, बिकॉज वहां कोई फील्ड ही नहीं थी जिसके अगेंस्ट हमें वर्क करना पड़ेगा। क्लियर हुआ? सो, इसलिए हम जब Q1 चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आएंगे P1 पॉइंट तक, तो W1 की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। ये क्लियर है? ओके, अब हम कर रहे हैं potential energy of a system of two point charges. अगर आपके पास टू point charges हैं तो हमने क्या कह लिया कि P1 पॉइंट पे Q1 चार्ज आपके पास ऑलरेडी है। अब, अब आप क्या करोगे, Q2 को इन्फिनिटी से आपको लेके आना है P2 पॉइंट तक, ठीक है, जो P1 से R12 डिस्टेंस पे है। हमने इनके बीच का डिस्टेंस कंसीडर कर लिया R12, बिकॉज ये 1 है ये 2 है, इस तरह से R12 इनके बीच का डिस्टेंस है। तो हमें कितना वर्क डन करना पड़ रहा है, हमें पता है पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, कितना वर्क डन करना पड़ रहा है हमें उसको इन्फिनिटी से लेके आने में उस पॉइंट तक। ठीक है, तो वर्क डन निकालना है हमें। अब हमें पता है वर्क डन हम कैसे फाइंड आउट करते हैं। वर्क डन के लिए हमें पता होना चाहिए कि इस पॉइंट पे इस वाले चार्ज की वजह से क्या है, कोई ना कोई पोटेंशियल लग रहा है।
ठीक है, वो वैल्यू हमें पता होती है, उसको हम मान लेंगे वी वन, बिकॉज वो क्यू वन चार्ज की वजह से है। पी टू पॉइंट पे जो पोटेंशियल लगेगा वो होगा वी वन, उसकी वैल्यू क्या होगी one upon four pi epsilon naught, ये वाला charge Q one divided by इनके बीच का distance that is R one two. यहाँ कितना पोटेंशियल लग रहा है, उसके बाद हमें क्या, हमें तो फाइंड आउट करना है वर्क डन, और वर्क डन क्या होता है, ये वाला जो यहाँ पे जितना पोटेंशियल है इसकी वजह से जो लग रहा है मल्टीप्लाई बाय जिस चार्ज को आप इन्फिनिटी से लेके आ रहे हो, इस तरह से आप निकाल दोगे वर्क डन डब्ल्यू टू की वैल्यू। क्लियर है? ओके, देखो अगर इसको थोड़ा अच्छे से और भी एक्सप्लेन करना है, हमने कंसीडर कर लिया, देखो पहले टू point charges हैं, एक पॉइंट आपके पास यहाँ ऑलरेडी है, ये हमने ले लिया पी वन पॉइंट और यहाँ पे चार्ज है क्यू वन। अब आपको क्या करना है, ये पी टू पॉइंट है, यहाँ पे आप क्यू टू चार्ज को लेके आओगे, कहाँ से लेके आओगे, ये था इन्फिनिटी पे, क्यू टू चार्ज इन्फिनिटी पे था, यहाँ से आप लेके आओगे इसको यहाँ तक, इस पॉइंट तक लेके आना है आपको इसको। इनके बीच का डिस्टेंस क्या है, आर वन टू हमने कंसीडर कर लिया। तो हम कैसे निकालेंगे वर्क डन, इसको यहाँ से लेके यहाँ तक आने में कैसे निकालते हैं हम वर्क डन। देखो सबसे पहले यहाँ पे पोटेंशियल की वैल्यू क्या है इस चार्ज की वजह से पी टू पे, उसको हम बोल देंगे वी वन। वी वन की वैल्यू क्या होगी, one upon four pi epsilon naught, ठीक है, ये वाला charge means Q one divided by इनके बीच का distance that is R one two. Clear है, ये हो गया यहाँ पे वी वन, इसकी वजह से पोटेंशियल कितना है, एक पोटेंशियल की वैल्यू पता होनी चाहिए हमें। और अब आप निकाल सकते हो डब्ल्यू टू की वैल्यू। डब्ल्यू टू होता क्या है, वी वन कितना पोटेंशियल लग रहा है इसकी वजह से यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय जिस चार्ज को आप लेके आ रहे हो, मल्टीप्लाई बाय चार्ज की वैल्यू दैट इज क्यू टू। ठीक है, तो डब्ल्यू टू की वैल्यू आपके पास आ गई क्या, वी वन की वैल्यू क्या है, one upon four pi epsilon naught Q one divided by R one two और मल्टीप्लाई बाय हो गया क्यू टू, मीन्स यहाँ पे आ जाएगा क्यू टू। ये आ गया आपके पास किसकी वैल्यू, डब्ल्यू टू की वैल्यू। इतना वर्क डन करना पड़ रहा है ये, ठीक है। और हमें पता है पोटेंशियल, हम निकाल रहे हैं potential energy for system of charges, जिसमें कितने चार्जेस हैं, two, Q one and Q two. तो पोटेंशियल एनर्जी को हम रिप्रेजेंट करते हैं यू से, और यू क्या हो जाएगा, W one plus W two. और डब्ल्यू वन तो हमने पहले आपको बता दिया, डब्ल्यू वन की वैल्यू क्या होगी, जीरो। डब्ल्यू वन की वैल्यू जीरो क्यों आई, बिकॉज जब हम इस चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आ रहे थे तो यहाँ पे ऑलरेडी कोई चार्ज था ही नहीं, वो फर्स्ट चार्ज था, तो हमें वर्क डन करना ही नहीं पड़ा, ठीक है, बिकॉज वहाँ पे कोई फील्ड थी ही नहीं जो अपोज करे उस, उस, हमें उस चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आने में, ठीक है। तो डब्ल्यू वन आ गया zero, zero plus W two, W के टू क्या है, one upon four pi epsilon naught Q one Q two divided by R one two. ये आ गया आपके पास potential energy for system of two charges. Clear है? ओके, यही चीज हमने यहाँ पे राइट डाउन की है, ठीक है। Electric potential due to a charge Q one at point P two at the distance R one two from P one will be V one की वैल्यू होगी one upon four pi epsilon naught Q one divided by R one two. यहाँ पे इसकी वजह से पोटेंशियल की वैल्यू फाइंड आउट करें हमने पहले की, ठीक है। फिर हम वर्क डन निकाल देंगे, और वर्क डन क्या होता है, डब्ल्यू टू, क्योंकि हम सेकंड चार्ज को लेके आ रहे हैं, ठीक है। डब्ल्यू टू इक्वल टू हो गया उस वाले पे, उस पॉइंट पे जहां पे आप लेके आ रहे हो वहां पे पोटेंशियल की वैल्यू कितनी है जो ऑलरेडी वहां चार्ज है उसकी वजह से, मल्टीप्लाई बाय जिस चार्ज को आप इन्फिनिटी से लेके आ रहे हो, मल्टीप्लाई बाय चार्ज। तो डब्ल्यू टू की वैल्यू हमने अभी भी कैलकुलेट की, that is V one multiply by Q two, V one की वैल्यू पुट की और क्यू टू की। और हमें पता है अब डब्ल्यू, अ, जो आपके पास, अ, Potential Energy होती है वो क्या होती है, W one plus W two के बराबर, बिकॉज हम दो दो चार्जेस की बात कर रहे हैं, तो डब्ल्यू वन की वैल्यू तो जीरो है और डब्ल्यू टू की आप वैल्यू आपने यहाँ पे पुट कर दी। ये निकल गई आपकी potential energy for system of two charges. Clear हुआ ये? ओके, अब हम लेते हैं three charges. Potential energy of a system of three point charges. अब मान लो आपके पास थ्री point charges हैं तो हम कैसे निकालेंगे? देखो अब ये कि थ्री की बात हम करें तो देखो जैसे मान लो आप थ्री की बात कर रहे हो तो अभी सबसे पहले क्या है, ये इस तरह से मान लेंगे हम, ये इस तरह से, ठीक है। ये वाला पॉइंट कौन सा है, यहाँ पे क्यू वन चार्ज है, ये पी वन पॉइंट है और यहाँ पे ये आपके पास पी टू है, और चार्ज कौन सा है, क्यू टू। कहाँ से लेके आए थे इसको भी हम, इन्फिनिटी से, ये इन्फिनिटी मान लो, क्यू टू चार्ज यहाँ था, यहाँ से हम इसको लेके आए थे इस वाले पॉइंट पे, और ये है P three, P three point, और यहाँ पे आप किसको लेके आओगे, क्यू थ्री को, ठीक है। और इसको भी हम कहाँ से लेके आए हैं, मान लो ये यहाँ था क्यू थ्री, ठीक है, इसको हम यहाँ तक लेके आए हैं, ये भी इन्फिनिटी पे था। क्लियर है? ओके, अब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस हमें पता है, पहले माना था हमने आर वन टू, अब हम इस चार्ज को लेके आ रहे हैं, ठीक है, तो इस और इसके बीच का जो डिस्टेंस है उसको हम मान लेंगे आर वन थ्री, क्योंकि वन और थ्री की बात कर रहे हैं, ठीक है, और इसके बीच का डिस्टेंस इसको मान लेंगे हम आर टू थ्री, टू और थ्री की बात करें हम चार्जेस की, तो इस तरह से, बिकॉज ऐसे इजी हो जाएगा हमारे लिए, ठीक है, इस तरह से हमने डिस्टेंस ले लिया। अब हम थ्री point charges की बात कर रहे हैं, तो देखो थ्री point charges मतलब ये आ रहा है, जब आप क्यू थ्री को लेके आओगे इस पी थ्री पॉइंट पे, अब आपको फाइंड आउट करना है कितना वर्क डन करना पड़ रहा है हमें, ठीक है। वर्क डन फाइंड आउट करना है आपने, तो सबसे पहले आपको इस पॉइंट पे क्या पता होना चाहिए, पोटेंशियल की वैल्यू, बिकॉज अब यहाँ पे कितने चार्जेस हैं, ऑलरेडी टू चार्जेस हैं, तो इन दोनों चार्जेस की वजह से पोटेंशियल की वैल्यू लगेगी यहाँ पे। क्लियर हो रहा है ना? पहले तो एक ऑलरेडी था, एक आप लेके आए तो एक की वजह से ही था वहाँ पोटेंशियल, पर अब क्या है, जब आपने, अ, थर्ड चार्ज को आप लेके आ रहे हो तो ऑलरेडी वहाँ पे दो चार्जेस हैं, एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो आपके पास क्यू वन चार्ज की वजह से भी यहाँ पे पोटेंशियल की वैल्यू होगी कुछ, और क्यू टू की वजह से भी होगी। क्लियर है? ओके, तो हम कैसे निकालेंगे वर्क डन? अब आपके पास जो वर्क डन आ जाएगा मीन्स डब्ल्यू थ्री आएगा, वो किस क्या क्या होगा वो, एक तो इसकी वजह से जो, इसकी वजह से यहाँ पे जो पोटेंशियल की वैल्यू है उसको हम कौन सा नाम दे देंगे, वी वन, और इसकी वजह से भी यहाँ पे पोटेंशियल की वैल्यू लग रही होगी, वो क्या है, वी टू। ठीक है, ये हो जाएगा आपके पास क्या, पोटेंशियल की वैल्यू वहाँ पे, और मल्टीप्लाई बाय क्या होता है, जिस चार्ज को आप लेके आ रहे हो, यही होता है ना वर्क डन, क्यू थ्री को लेके आ रहे हो। बस थ्री वाले चार्जेस में एक ही डिफरेंस आ गया कि हमारे पास पोटेंशियल की वैल्यू क्या आएँगी, टू, बिकॉज दो टू चार्जेस की वजह से पोटेंशियल लग रहा होगा वहाँ पे। क्लियर है? ओके, अब देखो, अब वी वन की वैल्यू मीन्स इस वाली जगह पे यहाँ पे इसकी वजह से जो पोटेंशियल लग रहा है उसको कैसे निकालोगे, one upon four pi epsilon naught Q one divided by इन दोनों के बीच का distance that is R one three plus V two की वैल्यू। ठीक है, अब वी टू की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, one upon four pi epsilon naught Q two charge और इनके बीच का डिस्टेंस वो कितना है, आर टू थ्री। क्लियर हो गया, ये आ गया V one plus V two multiply by जो आप चार्ज लेके आ रहे हो, यही तो होता है वर्क डन। तो डब्ल्यू थ्री इस तरह से आप फाइंड आउट करोगे। अब इसको सिंप्लीफाई कर लिया हमने थोड़ा सा, तो कैसे हो जाएगा ये, one upon four pi epsilon naught को हम बाहर ले लेंगे और अंदर आ जाएगा Q one divided by R one three plus Q two divided by R two three multiply by Q three. वैसे हम इस स्टेप में भी कर सकते थे, one upon four pi epsilon naught, अब क्यू थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, Q one Q three divided by R one three plus Q two Q three divided by R two three. ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक। ये आपके पास निकल गया डब्ल्यू थ्री की वैल्यू, ये आपने किसकी वैल्यू निकाल दी यहाँ पे, डब्ल्यू थ्री की। पर अब हमें पता है जो पोटेंशियल की वैल्यू अगर आपने थ्री चार्जेस की वजह से निकालनी है तो क्या होगा, W one plus W two plus W three. वो आप चार्जेस जितनी वैल्यू है वो जो हमने कैलकुलेट की वो हम यहाँ पे राइट डाउन कर लेंगे। देखो इस तरह से ठीक है, potential energy of a system of three point charges की वजह से क्या किया हमने, हमने यहाँ पे एक पी वन पॉइंट पहले था, पी टू पे आपने यहाँ पे अभी क्यू टू चार्ज को आप लेके आ गए हो, अब हम क्यू थ्री को लेके आएँगे, इनके बीच का डिस्टेंस हमने यहाँ पे जो अभी हमने एक्सप्लेन किया, तो डब्ल्यू थ्री कैसे आ जाएगा, potential at point P three, P three पे पोटेंशियल किसकी वजह से, पी वन की वजह से और मल्टीप्लाई बाय और किसकी, एंड क्यू टू की वजह से, इसकी वजह से पोटेंशियल की वैल्यू होगी मल्टीप्लाई बाय जिस चार्ज को आप लेके आ रहे हो दैट इज क्यू थ्री। ठीक है, जो हमने कैलकुलेट किया वही same calculation, W three equal to this one, ये हो गया आपके पास वी वन और ये हो गया आपके पास plus V two multiply by जिस चार्ज को आप लेके आ रहे हो दैट इज क्यू थ्री, यही वर्क डन होता है। तो इसको हमने सॉल्व किया और डब्ल्यू थ्री की वैल्यू आपके पास आ गई ये वाली। क्लियर है? ओके, अब hence the electrostatic potential energy of the system of, अब थ्री चार्जेस के लिए आपको, अ, Electrostatic पोटेंशियल निकालना है, एनर्जी निकालनी है, तो वो इक्वल टू किसकी होगी, U equal to total work done due to assemble the three charges. तीनों चार्जेस को असेंबल करने में कितना वर्क डन लगा आपको, ठीक है, तो तीनों का वर्क डन लेंगे हम, तो तीनों का क्या होगा, U equal to W one plus W two plus W three. W one तो जीरो था, ठीक है, plus W two, W two की वैल्यू आपने अभी फाइंड की, one upon four pi epsilon naught Q one Q two divided by R one two. ठीक है, हमने यहाँ पे इकट्ठा लिख दिया बिकॉज इसको हमने बाहर ले लिया और Q one Q two divided by R one two ये वाला प्लस, अब क्या हो जाएगा, प्लस डब्ल्यू थ्री की वैल्यू, ये डब्ल्यू टू की आ गई, डब्ल्यू थ्री, डब्ल्यू वन तो जीरो था, डब्ल्यू थ्री की वैल्यू ये वाली है, यहाँ से भी हमने one upon four pi epsilon naught बाहर ले लिया और ये अंदर वाली चीज यहाँ आ गई, Q one Q three divided by R one three plus Q two Q three divided by R two three. Clear हुआ? इस तरह से हम फाइंड आउट कर सकते हैं electrostatic potential energy, electric potential energy for a system of charges. ठीक है, अगर आपके पास थ्री सिस्टम ऑफ चार्जेस हैं तो आप इस तरह से निकाल सकते हो। अब तो आपके पास चाहे जितने जितने भी चार्जेस हो तो आप फाइंड आउट कर सकते हो उनकी वैल्यू। क्लियर है? आपकी ये पूरी कैलकुलेशन समझ आई? सबसे पहले हमें इजी थिंग्स हमें एक ही करना है कि हमें कितना वर्क डन करना पड़ रहा है उस चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आने में, उस एरिया में जहाँ पे आपको, आ, उस एरिया में जहाँ पे ऑलरेडी क्या है, चार्जेस हैं, वहाँ तक लाने में उसको कितना वर्क डन करना पड़ रहा है। और वो कैसे हम निकालेंगे, उस वाले एरिया पे, उस पॉइंट पे जहाँ पे आप लेके आओगे वहाँ जो ऑलरेडी चार्जेस हैं उनकी वजह से कितना पोटेंशियल लग रहा है, मल्टीप्लाई बाय जिस चार्ज को आप लेके आ रहे हो उससे आप मल्टीप्लाई कर दोगे, दैट इज वर्क डन। ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं, पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। आई थिंक आपको क्लियर हो गया। Okay, thank you.